गया के मोहनपुर थाना क्षेत्र के ईटवा टोला चोरडीहा गाँव में रात में महिला के घर में कुछ लोगों ने आग लगा दी और घर में रखे पच्चीस हजार नकदी लूट लिए। पीड़ित महिला ने पुलिस को बताया कि परिवार के सभी लोग सोए हुए थे, तभी नींद खुलने पर महिला ने देखा कि घर में आग लगी हुई है और कुछ लोग घर में घुसकर सामानों को ले जा रहे हैं। बता दें कि पीड़िता ने मामले की सूचना पुलिस को रात में ही दे दी थी। वहीं पुलिस को दिए आवेदन में महिला ने सात लोगों पर घटना को अंजाम देने का आरोप लगाया है। फिलहाल मामले की सूचना के बाद मोहनपुर पुलिस चोरडीहा गाँव पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। आपको बता दें कि दबंगों ने एक घर में घुसकर लूट की घटना को अंजाम दिया है और 25 लाख रुपए समेत कई सामानों पर हाथ साफ किया है। आपको बता दें कि प्रशासन की लाख कार्रवाई के बाद भी चोरी जैसी घटनाएँ थमने का नाम नहीं ले रही है और आए दिन बढ़ते जा रही है। वहीं इस मामले को लेकर प्रशासन मौन बना हुआ है। आपको बता दें कि दबंगों ने एक घर में घुसकर आग लगा दी और चोरी की घटना को अंजाम दिया। आपको बता दें कि घर में रखे पच्चीस हजार नकदी समेत कई सामानों पर हाथ साफ कर दिया। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है कि आखिर इस घटना को।